ठीक है इंजीनियरिंग मैथेमेटिक्स वान विच तोहाडा सवागत है अते आज जासी दो वेरियेबल्स दे फंकशना दी कंटीन्यूटी दे बारे गाल करांगे असी पहला ही लिमिट दी परिबाशानू वेख चुके हाँ असल विच लिमिट दी डेल्टा एपसीलोन परिबाशानू वेख चुके हाँ अते ए ओना परिपाशावा तो परेरित है इसलई एक फंकशन जेड बराबर है fxy नू एक, point x0 y0 ते continuous केहा जान्दा है जेकर इस fxy नू x0 y0 ते परिपाशित कीता जान्दा है दूसरा, ए लिमिट xy goes to x0 y0 fxy exist कर दी है अते तीजा एक एह लिमिट उस point ते function value दे बराबर है जे ए तिन्नो शर्ता पूरियां हुन्दियां हान्ता function नू परिपाशित कीता जान्दा है ता एह लिमिट exist कर दी है अते limit 0x0 y0 ते function value दे बराबर है ता आसी कहन दे हां कि function point x0 y0 ते continuous है अते जेकर function f xy domain d दे which हर एक point ते continuous है ता असी कहन दे हां कि function उस domain d विच continuous है आखर कारे थे असल विच continuity दा मतलब limit दा पता लगाउना है क्योंकि xy goes to x0 y0 ते आन दियो कि एह limit x0 y0 ते function value दे बराबर होनी चाहिए दी है असी limit लई delta epsilon परिबाशा नू परिपाशित कर दे हां क्योंकि एक function z बराबर है f xy नू point x0 y0 ते continuous केहा जान्दा है जे किसे दित्ते होई epsilon दे लई एक real number delta positive exist कर दा है जिमें कि f xy अते f d x0 y0 ते इस value दा अंतर epsilon तो cut होंदा है जदों भी असी यहना x अते y नू x0 y0 point दे delta neighborhood तो लेंदे हां a limit दी परिबाशावी सी जित्ते असी वेख्या है कि इस function दी एक limit l है इसलिए f x0 y0 दी बजाए असी उत्ते l दी वर्तों कीती अते हुन क्योंकि function नू x0 y0 ते परिपाशित कीता जाना है अते असी यह वेख रहे हां कि limit f x y जिमें ही x y गोस तो 0 f x 0 y0 दे बराबर है जा नहीं इसलिए epsilon delta परिबाशा limit ले बिलकुल उसे तरह है जिमें पहला सी इत्थे असल विच असी हुन इस दी वर्तों नहीं कीती है कि इस x note y note point तो बचन लई नू इस नू 0 तो वड़ा होना चाहिदा है क्योंके हुन function नू x note y note ते परिपाशित कीता गया है पहला limit function दे मामले विच उस point ते परिपाशित नहीं कीता जा सकदा सी फिर भी असी limit बारे गल कर सकदे हां पर हुने इस मामले दे विच continuity दे लई function नू x note y note ते परिपाशित कीता जाना है अते इस लई इथे इस inequality दी लोड नहीं है इस लई एक हो टर्म है जिसनू असी removable discontinuity लई वर्तिया है इस लई सारियां शर्ता जिनना बारे असी पहला चर्चा कीती है जिमें के function x note y note ते परिपाशित है अते limit x y goes to x 0 y 0 f x y exist कर दे हन अते तीजा जदों इह limit x note y note ते function value दे बराबर नहीं हुन दी उदों असी कहन दे हा कि function दी removable discontinuity है जे इह बराबर है ताए continuity दी परिबाशा है जिस दी असी हुने चर्चा कीती है आओ हुन कुझ उदाहरना ते चलिए इस लई इस function continuity बारे विचार करो f x y बराबर 2 x 4 पलस 3 y 4 9 x square पलस y square नाल वंडे आ जान्दा है अते एह उदों परिपाशित हुन्दा है जदों x y 0 0 दे बराबर नहीं हुन्दा है अते इस function दी value 0 हुन्दी है जदों x y 0 दे बराबर हुन्दा है अते असी origin ते इस function दी continuity ते चर्चा करांगे इसलिए सानु मूल रूप विच जांज करन दी ज़रूरत है के थे इस function दी a limit x 4 पलस 3 y 4 divide x square पलस y square 0 दे बराबर है जेकर a limit 0 दे बराबर है ता function continuous बन जावेगा नहीं ता जेकर a limit exist नहीं कर दी है जा a 0 दे बराबर नहीं है ता आसी कहन दे हां कि function continuous नहीं है जिमें कि पिछले lecture विच चर्चा कीती गई सी कि ए polar coordinate विच बदलना limit दा पता लगाउन लेई बहुत मददगार है इसलिए इस case विच भी असी ओना कदमादी पालना करांगे ता आसी हुन कार्टीजियन नूँ polar coordinate विच बदलांगे क्योंकि जदों वी असी x square पलस y square टरम नू denominator विच वेख दे हां ता इसनू polar coordinate विच बदलना बहुत ही लाबदाइक है इसलिए इस स्थिती विच जदों असी coordinates नू x y तो r theta विच बदल दे हां ता x होवेगा इसलिए असी मूल रूप विच इत्थे सबस्टिट्यूट कर दे हां x नू r cos theta अते y नू r sin theta दे बराबर रख दे हां अजेहा करन नाल असी दो गुणा r 4 theta पलस तिन r 4 sin 4 theta प्रापत कर दे हां अते फिर इत्थे r square cos square theta पलस r square sin square theta इत्थे r square बन जावेगा होने ये r square इस नाल कैंसल हो जावेगा इसलिए इत्थे सानू दो प्रापत होवेगा अते होन साड़े कोल दो है जाए इस दे बजाए जेकर असी r square कामन लेंदे हांता इत्थे साड़े कोल है cos 4 theta पलस sin 4 theta टाइमस r square इसलिए आओ वेखिये अते इस तरा बन जावेगा लिमिट r goes to अते फिर इत्थे r square अते फिर cos 4 theta पलस sin 4 theta अते क्योंकि ए एक bounded function है cos 4 theta जमा sin 4 theta जित्थे r goes to 0 ता ए लिमिट 0 होवेगी अते 0 0 ते function value भी 0 है इसलिए function continuous है हुण अगली उदारन ते अग्गे वद्दे होए हुण असी function दी continuity दे बारे चर्चा करांगे f x y बराबर है x कटाओ y पूरे दा square वटा x square जमा y square जदों x y बराबर नहीं हुंदा नहीं ता ओरिजिन ते एक function नो 0 वजों परिपाशत कीता जान्दा है इस मामले विच असी पत y बराबर है चुनांगे क्योंकि इथे ए चोन पत दुबारा निरनायक है क्योंकि इथे आडर y विच वी दो है ए वी दो है इसलिए y बराबर है m x चुननते x कैंसल हो जावेगा अते ए मिलिट m ते निर्बर करेगी ज्यादा तर मामले विच ए काम करेगा इसलिए जदों असी इत्थे y बराबर है m x सबस्टिट्यूट कर देहा ता सानु ए लिमिट मिलेगी x y goes to 0,0 अते x अते y नू सबस्टिट्यूट कर देहा m x बटा x स्कुएर m जमा m स्कुएर x स्कुएर ता इत्थों असी x नू कामन लें देहा इसलिए ए हटा दिता जावेगा अते सानू ए मिलेगा लिमिट एक कटाओ m पूरे दा स्कुएर बटा एक जमा m दा वर्ग x तो मुकत्ता ए लिमिट जो के x गोस टू 0 है ए कुछ होर नहीं बलके एक कटाओ m स्कुएर बटा एक जमा m स्कुएर इसलिए ए लिमिट पातते निर्बर कर दी है क्योंकि m दी वखरी वैलियू चुननते सानू इस लिमिट दी एक वखरी वैलियू मिलेगी या ते इसलिए ए लिमिट एगजिसिट नहीं कर दी या ते फिर दुबारा 80 कहांगे कि ए फंक्षन कंटिन्यूस नहीं है अगली उदारन 80 इस फंक्षन दी कंटिन्यूटी दे बारे चर्चा करांगे एक स्कुएर जमा वाई स्कुएर दा स्कुएर रूट अते फिर साड़े को लिथे है एक स्कुएर जमा वाई स्कुएर नहीं ता वैलियू 0 हन अते असी इस function दी continuity दे बारे दुबारा 0-0 ते चर्चा करांगे क्योंकि जदो x-y इस दे बराबर नहीं हुन्दा function नूँ असानी नाल दिखाया जा सकदा है कि ए continuous है ए point दुबारा क्योंकि x square y square टरम नू polar coordinate विच बदलना मददगार होवेगा अते असी करांगे limit x y goes to 0-0 sin इस दित्ते function नू limit r तो 0 विच बदल दिता जावेगा इसलिए इत्थे sin a x square पलस y square r square हो जावेगा इस परिवर्तन दे नाल x बराबर है r cos theta होवेगा y बराबर है r sin theta x बराबर है r cos theta अते y बराबर है r sin theta इसलिए इस सबस्टिट्यूशन नाल असी इत्थे r square अते इत्थे a r square पराबत करांगे अते फिर a होवेगा limit r goes to a sin r है अते इत्थे saadhe kol r है इसलिए limit a sin r बटा r जिमेही r goes to 0 इसलिए saadhe kol होन सिरफ एक variable limit है इसलिए उदारन दे तौर ते l hospital नियम दी वर्तों करदे होए असी sin r दा derivative प्रापत कर सकदे हाँ जो की cos r होवेगा अते a derivative 1 है अते limit r goes to 0 इसलिए a 1 होवेगा इसलिए a limit 1 है अते 0 0 point ते परिपाशत function value नो 0 दे रूप विच दिता गया इस स्थिती विच limit exist कर दी है पर function इस ते continuous नहीं है क्योंकि ए limiting value function value दे बराबर नहीं है जो की 0 0 दे निर्तारत कीता गया है इसलिए a removable discontinuity दा मामला है जिथे limiting value इसलिए limit exist कर दी है function नो परिपाशत कीता गया है पर ए limiting value उस point दे functional value दे बराबर नहीं है इसलिए a removable discontinuity दी उदारन है इक होर उदारन असी इस function दी origin ते continuity दे बारे दुबारा चर्चा करांगे इसलिए साड़े कोल है x power 4 y power 4 अते फिर x square plus y power 4 power cube हुन इस स्थिती विच असी विशेश पत दी चोन करांगे y square बराबर है mx क्योंकि y बराबर है mx मददगार नहीं होवेगा साड़े कोल इत्थे वखरा अडर है इसलिए होन इसनू चोन दे हाँ y square बराबर है mx इस y power 4 दे कारण जे कर y square अंदर होवेगा ता ym square x square है अते फिर साड़े कोल x square कामन हो सकदा है जे असी इसनू लेंदे हां ता असी इस y square नू उत्थे सबस्टिट्यूट कर दे हां फिर उस स्थिती विच ए limit x goes to 0 ए पत ओरिजिन तक ले जावेगा इसलिए होन असी limit x goes to 0 लवांगे साड़े कोल इत्थे x4 है अते फिर y square whole square ता ए बन जावेगा x square अते x power 2m square x power 2 अते फिर इत्थे divide कीता गया x square पलस ए y square whole square इसलिए m square x square अते इस ते 3 दी power x power 6 इते तो x square फिर power 3 इसलिए x power 6 cancel हो जावेगा अते फिर सानू ए limit मिलेगी m square बटा 1 plus m square cube जो के इते दित्ता गया है इसलिए a है m square बटा 1 plus m square बटा cube फिर 80 वेख देहां कि जे 80 ए पात चुन देहां ता limit m दियां वखो वखरे value आन लई पात ते दुबारा निर्बर कर दी है तो हानू इस limit दी एक वखरी value मिलेगी आते इसलिए एह limit exist नहीं कर दी आते इसलिए a function continuous नहीं है हुण अगली प्रोबलम वाल वद्दे होए साड़े कोल है x square पलस y square बटा 10 x y इसलिए इस function नूँ देखके एह वेखना मुश्कल है कि limiting value की होवेगी जिते limit exist करेगी जिसते असी substitution करनी है दुबारा आओ y बराबर है m x नूँ चोन देहां अते वेख देहां कि इस मामले विच की हो रहा है इसलिए ए दित्ती गई limit जे साढ़े कोल है a x y goes to 0 0 अते फिर a x square पलस y square बटा 10 x y अते जेकर असी इस y बराबर है m x नूँ सबस्टिट्यूट कर देहां ता असी लेंदेहां limit x goes to 0 अते इथे साढ़े कोल होवेगा x square पलस m square x square अते फिर a 10 m x square इसलिए y m x x square है खुन जदो x goes to 0 हुंदा है ता असी numerator विच e 0 प्रापत कर देहां अते denominator विच 10 0 0 बटा 0 के से एक variable limit है ता जो असी मूल रूप विच l hospital दी वर्तों कार सकीए उस स्थिती विच सानू a मिलेगा limit बराबर है a limit 2 x पलस दुबारा 2 x m square अते फिर इते साड़े कोल है x square m x square अते फिर a है 2 m x ए 2 x 2 x अते फिर भी इतों 2 x कैंसल हो जावेगा अते जदों x गोस टू 0 हुन्दा है ता इते एक है एक है जदों इस स्थिती विच ए m square है इसलिए साड़े कोल है m square बटा एक है अते ए है इसलिए 1 पलस m square है इते एक है पलस m square डिवाइड m ता फिर ए limit पतते निर्बर कर दी है अते ए है इक पलस m square बटा m जिस दा असी हुने मुलांकन कीता है इसलिए limit पातते निर्बर कर दी है अते इसलिए limit एगजिसिट नहीं कर दी है अते function दुबारा continuous नहीं है इस case विच कुछ टिपनिया जो continuity जा असल विच limit दा पता लगाउन ले बहुत उप्योगी हन इसलिए polar coordinate विच बदल दे हुए असी एकस बराबर है आर कोस थीटा अते वाई बराबर है आर साइन थीटा नू सबस्टिट्यूट करके अते नतीजे वाली expression दी limit सी जांच करके देख दे हाँ जो है आर गोस टू जीरो बहुत उप्योगी है जिमें के असी कई उदाहरना विच वेख्या है जिमें जे असी सदारन उदारन लेंदे हां एकस क्यूब एकस स्क्यूब पलस वाई स्क्यूब इसलए असी पोलर को आडिनेट नू बदल सक्दे हां इसलए साड़ी limit होवेगी आर गोस टू जीरो अते इथे साड़े कोल होवेगा आर सक्यूब कोस माफ करना आर क्यूब कोस क्यूब थीटा बटा ए आर सक्यूब अते फिर ए आर सक्यूब इस आर नाल कैंसल कर दिता जावेगा ता तो हडे कौल होवेगा R अते फिर limit R goes to 0 इसलेही A cos² थीटा एक bounded function है इसलेही जदो R goes to 0 हूंदा है ता एह limit होवेगी इसलेही limit 0 है एक होर उदारन विच भी असी देख्या है कि इसनु polar coordinate वीच बदलना ए निर्तारत करन लेवी उप्योगी है कि लिमिट इगजिसिट नहीं कर दी इसलए ए स्थिती सी जदो लिमिट इगजिसिट कर दी है अते हुने इस स्थिती विच जदो असी इसनों दुबारा सबस्टीट्यूट कर दे हां XIX बराबर है R cos theta अते Y बराबर है R sin theta इस विच इसलए इत्थे R square अते इत्थे R square cos theta अते A R square मिलेगा इस R square नाल कैंसल हो जावेगा अते इस स्थिती विच फिर कोई R बाकी नहीं है इसलए cos theta इसलए A limit cos theta है अते A theta ते निर्बर कर दी है इसलए जदो limit theta ते निर्बर कर दी है इस दा मतलब है कि limit इगजिसिट नहीं कर दी है, limit थीटा तो independent होनी चाहिदी है इसलिए इत्थे थीटा दिया वक्ख वक्ख value लई असी वक्ख वक्ख, real नंबर प्रापत कर रहे हां इसलिए ए limit, unique नहीं है, अते इसलिए एगजिसिट नहीं कर दी है इसलिए असी होर उदाहरनावी वेखिया हन के polar coordinate नू चुनना limit निर्तारत करन दे नाल नाले निर्तारत करन लेवी बहुत उप्योगी है कि limit इगजिसिट नहीं कर दी है अगला, रिमारक के इस polar coordinate विच बदलना हमेशा सहायता नहीं करदा अते एहुन बहुत महतब पूरण है कि एह हमेशा मदद नहीं करदा अते परिवर्तन सानू गलत का नकलूजन वाल लेके जा सकदा है असी इस मामले विच कुछ सहायक उदारन वेखांगे इसलिए जे असी इस x square y बटा x4 पलस y square इस उदारन वेखांगे जे असी x बराबर है r cos theta अते y बराबर है r sin theta नूँ सबस्टिट्यूट करदे हांता इथे असी प्रापत करांगे क्योंकि इत्थों एक r square r इत्थों r सानू r cube मिलेगा अते फिर cos square theta अते sin theta अते फिर इत्थे r 4 cos 4 theta अते r square sin square theta इसलिए इस case विच इस r square नूँ असी cancel कर सकदे हां इसलिए सानू प्रापत होवेगा r cos square theta sin theta अते denominator विच सानू r square cos 4 theta पलस sin square theta मिलेगा अते होन जे कोई सिद्धा इत्थे limit pound दी कोशिश करदा है अते सोचदा है के r goes to 0 है ता ए टरम बन जान दी है साडे कोल है sin square theta अते फिर इत्थे r cos square theta sin theta है जदो r goes to 0 होन दा है ता ए 0 बन जान दा है पर एह गलत का नकलूजन है जे 80 theta नू fix कर दे हां ता जे 80 theta दी कोई value fix कर दे हां उस थिती विच एह limit 0 है क्योंकि जो भी theta 0 समेथ है जदों भी समा होवेगा ता ए इस तरह बन जावेगा अते फिर हर चीज 0 बन जावेगी इसलिए limit 0 होवेगी उस थिती विच भी जे आसी कोई होर theta लवांगे ता कुझ नंबर इत्थे आउनगे अते फिर r goes to 0 होन दा है ता आसी इस इत्था कड सक दे हां कि इस 0 है इस बारे कोई शक नहीं पर इत्थे ते आंदेन वाली गल ए है कि साड़े कोल theta fix है इसलिए theta दी fix value लई ए 0 है पर limit दे बारे विच असी पहला ही विचार कर चुके हां कि साननू ए सिटा कड़न लई theta नू fix नहीं करना चाहिदा कि एह limit fixing theta है मतलब पत नू fix करना इसलिए किसे खास पत विच एह limit 0 है जित्थे असी theta नू सिद्धी लाइन दे तौर ते fix कर रहे हां सिद्धी लाइन दा केस जदों असी theta नू fix कर दे हां असी असल विच इस वाल जा रहे हां इसलिए जेकर साड़े कोल है ए साड़ा r theta plane है अते फिर theta fix करके इस लई जे साड़े कोल fix theta है अते फिर उस स्थिती विच असी असल विच सिद्धी लाइन द्वारा origin दे नेडे जा रहे हां इस लई दुबारा है fixing theta है सिद्धा नहीं कड़ेगा के limit 0 है उदारन वजों जेकर असी कोई होर पत लेंदे हां जित्थे y बराबर है x square पत है इसलई ए दुबारा 0 तो origin वाल जा रहा है अते इस स्थिती विच जे असी इस खास पत दी चोन कर दे हां y बराबर है x square जां polar coordinate विच r sin theta बराबर है r square को square theta ता ए लिमिट r goes to 0 बन जावेगी अते थे ए x square r square को square theta अते फिर a r sin theta फिर असी इस r square theta दी वर्तों कीती है एही चीज इत्थे r square cos 4 theta अते a r sin theta नू r 4 cos 4 theta नाल बदल दिता गया है इसलई हून असी इत्थे प्रापत कर रहे हां r 4 cos square theta अते फिर cos square theta को square theta इसलई असी इत्थे प्रापत कर रहे हां r power 4 cos 4 theta अते इत्थे सानू मिल रहा है दो टाइमस r 4 अते cos 4 theta एह cancel हो जाएगा अते सानू ए लिमिट अद्धी मिलेगी जां सिद्धा कोई वी इसनू सबस्टिट्यूट करके वेख सकदा है y बराबर है square इस पाथनू लेंदे होए इसलई सानू ओ लोडी दी लिमिट मिलेगी जो है x goes to 0 अते फिर x square इसलई y नू x square नाल बदलेया जान्दा है अते फिर साड़े कोल x 4 अते पलस y square है फिर दुबारा इत्थे x 4 इसलई a x 4 अते लिमिट x goes to 0 अते साड़े कोल है a x power 4 डिवाइड 2 x 4 इसलई x 4 कैंसल हो जान्दा है अते फिर सानू a limit अद्दी मिल जान्दी है इसलई इस विशेश पत दे नाल इस मामले विच ए limit है जदों के इत्थे इसनू नेडियो ना वेक के असी इस limit नू इत्थे लै के इह गलती कर सकदे सी जिमेही r goes to 0 हुन्दा है अते फिर ए limit 0 है पर ए अजेहा नहीं है जिमें के असी वेख्या है के ए सच मुच जीरो है पर उस थिती विच सानू इस थीटा नू फिक्स करना पएगा अते फिर limit 0 है अते असी इस पत नू लैके इत्थे वेख्या है limit अद्दी है इस लई limit इस केस विच एगजिसिट नहीं कर दी y cube जदों इस स्थिती विच असी coordinate नू इस पोलर coordinate विच बदल दे हां हुन की होवेगा ता ए है r square ता r 4 आवेगा अते cos square theta sin square theta अते इत्थों r cube आवेगा इसलई साढ़े कोल numerator विच एक r है अते फिर cos cube theta अते sin cube theta है फिर जदों r goes to 0 हुन्दा है ता सानू इस गलती नहीं करनी चाहीदी के r goes to 0 हो जान्दा है अते इत्थे कुछ है ता इस 0 हो जान्दा है नहीं सानू इस function नू नेडियों वेखना पवेगा कि जे इत्थे पए theta दा bounded function है जा नहीं अते फिर असी इस limit नू ले रहे हां r goes to फिर इस 0 हो जावेगा पर इस थिती विच ए function इत्थे उदारन वजों एक cos cube theta कटाओ sign cube theta unbounded बन सकदा है क्योंकि इस 0 दे नेडे जा सकदा है अते ए असल विच unbounded function है इसलई ए एक bounded function नहीं है इसलई असी इस ताथदी वर्तों नहीं कर सकदे कि जिमें ही r goes to 0 होंदा है ए limit 0 बन जान दी है जे असी theta नू ठीक कर दे हां जे असी theta नू फिर तो ठीक कर दे हां जिमें के पिछली उदारन विच ए limit 0 है इस तरह असी इस theta नहीं कर सकदे कि ए limit 0 है इसलई असी इस नू अगली slide विच विखांगे कि इस मामले विच limit exist नहीं कर दी इसलई जेकर असी इस function दी continuity नू इस path y बराबर है m max दे नाल देख दे हां polar coordinate विच बदलना अते theta नू fix करना जिमें के असी चर्चा कीती है के ए दो में समान हन इसलई इस इस पत दे नाल 0 है पर जे असी इस विशेश पत लेंदे हां y बराबर है minus x e power x फिर असी इत्थे x square अते 4 y square दुबारा x square e power 2 x अते फिर x cube प्रापत कर रहे हां अते a y cube a होवेगा x cube minus sign दे नाल अते e d power 3 नैकस हुन इस थिती विचे x cube cancel हो जावेगा इसलई साढ़े कोल numerator विच है x e power 2 x अते denominator 1 minus e power 3 नैकस ता जो इत्थे limit है x goes to 0 a limit 0 बटा 0 है इस मामले विच असी L hospital नियम दी वर्तों कर सक दे हां इसलई a limit e power 2 x plus x दे बराबर होवेगी क्योंकि यही power 2 x अते फिर 2 है इसलई a एक differentiation है अते फिर minus e power 3 x in 2 तिन है इसलई जदो x goes to 0 हुन दा है ता इस 0 वाल जान दा है इसलई साढ़े कोल 1 बटा 3 है इसलई minus 1 बटा तिन इस विशेश पत दे नाल इस function दी limit है दुबारा एक पत 0 वाल जा रहा है असी यह दिखाऊन लई एक बहुत ही खास पत लिया है कि एक बहुत ही खास उदारन है अते एस समझना मुश्किल भी है कि इस पत ते सानू एक वक्री limit मिलेगी पर एस साबत करदा है कि limit exist नहीं कर दी है अते इस लई एक फंक्शन 00 ते continuous नहीं है आखरी उदारन विच असी इत्थे origin ते इस function दी continuity ते चर्चा करांगे दुबारा असी इसनू polar coordinate विच बदल दे हाँ ए इसनू सरल बना देवेगा x square पलस y square तरम अते साधे कोल है x y goes to 001 पावर माइनस 1 बटा x square पलस y square x 4 पलस y 4 इसले इस लई polar coordinate विच बदलन ते ए बनेगा इदी पावर माइनस 1 बटा r square अते ये इधे r 4 अते cos 4 theta जमा sin 4 theta होवेगा इस तरम दे कारण फोन असी इधे छोड़ा तोड़ जोड़ कारदे हाँ इसले इधे cos 4 theta जमा sin 4 theta असी इधे सिरफ 1 4 स्क्रुयर टरम बना सकदे हाँ इसले cos square theta जमा sin square theta पूरे 10 स्क्रुयर इसले 2 गुणा cosë square theta आवेगा उस को स्क्वेर थीटा जमा जा साइन स्क्वेर थीटा नू कटा सकदे हां इसलई ए तरम इस तरम दे बराबर है सारे दा स्क्वेर कटाओ दो गुणा को स्क्वेर थीटा साइन स्क्वेर थीटा जदो असी इस स्क्वेर नू खोल दे हां सानु मिलेगा कोस 4 थीटा जमा साइन 4 थीटा अते 2 गुणा। प्रोडगट जो इस द्वारा कैंसल कार दिता जावेगा इसलिए सानु ए तरम मिलेगी। ता जो इत्थे साइन सक्वेर थीटा जमा कोस सक्वेर थीटा एक बन जावे अते फिर साडे कोल है एक कटाव ए तरम जिसनु असी दुबारा इत्थे लिख सकदे हाँ दो गुणा कोस थीटा सिन थीटा बराबर है साइन दो थीटा इसलिए ए सक्वेर सक्वेर दे कारण इत् इसलिए इस मामले विच अद्दा बन जावेगा इसलिए इस मामले विच अद्दे तो एकदे विच हुंदा है फिर R दे बराबर नहीं हुन्दा इसलिए असी इस तर्म दा अंदाजा लगा सक्दे हां के इर्थे पूरी तर्म एक बटा R सक्वेर अते एक माइनस से इसलिए ये एक पाजिटिव टर्म है अते इथे साड़े कोल ए अद्दे तो वड़ा है इसलिए निश्चत रूप तो E 0 तो वड़ा है अते हुन भी क्योंक्य आसी जान दे रहा कि एह हमेशा अद्धे तो वड़ा हुन्दा है इसलही असी इस अद्धे नू बदल सकदे हां इस दे लई अप्पर बाउंड भी परापत कर सकदे हां इसलिए इसनु अद्दे नाल बदलन नाल असी प्रापत करांगे दो पावर माइनस एक बटा आर सकुएर चार चार इसलिए ए टर्म इथे 0 अते इस टर्म दे विचकार है अते हुन इस दे लई असी वेक सकदे हां कि इस दी लिमिट की है जिमें ही आर गोस टू जीरो हुंदा है इस दो इपावर एक बटा आर सकुएर आर चार जो असी इथे एक होर वेरियेबल टी दी वर्तों कीती है जो इनफिनिटी वाल जान्दा है क्योंकि एक बटा आर नू असी टी दे रूप विच सबस्टीटीट कर रहे हां इसलिए जेकर आर गोस टू जीरो टी गोस टू इनफिनिटी ता इत्थे साड़े कोल है दो इपावर माइनस टी सकुएर अते फिर एक बटा आर चार चार बन जावेगा अते ए असी हुन असानी नाल कर सकदे हां इसलिए ए दो टी पावर चारी पावर टी सकुएर होवेगा इनफिनिटी बाई इनफिनिटी केस अते फिर असी इस लिमिट नू जीरो वजो प्रापत करन लई L-Hospital नियम दी वर्तों कर सकदे हां इसलिए ए लिमिट जीरो है इसलिए असी ए वेग दे हां कि असी इत्थे लिमिट नू आर गोस टू जीरो दे रूप विच प्रापत करना चावन दे हां A0 अते इत्थे कुछ दे विचकार है जो दुबारा 0 ते जान्दा है जिमें ही R गोस्टू 0 हुन्दा है इसलिए सक्वीज थियोरम जा सैंडविच थियोरम द्वारा असी हुन इस दी लिमिट प्रापत कर सक्दे हां क्योंकि A0 है अते इत्थे वी लिमिट स्थिती विच A0 वाल जा रहा है इसलिए ए लिमिट 0 होनी चाहिदी है इस मामले विच खुण असी इस सिट्टे ते पहुंच सक्दे हां कि असी कंटिन्यूटी दे बारे चर्चा कीती है कि F फैकस वाई इत्थे लिमिटिंग वैलियू दे बराबर है जो उस फंक्शन दे फंक्शन वैलियू दे बराबर है ता असी कहन दे हां कि F function continuous है अते कुद्रती तौरते फंक्शन नू इस पोईंट ते परिपाशित कीता जाना चाहिदा है ताही असी continuity दे बारे गाल कर सक्दे हाँ अते असी एवी देख्या है कि polar coordinate विच बदल दे समय सानू बहुत सावदान रहन दी लोड है क्योंकि ए बहुत सारे मामलयां विच कुछ गलत लिमिटा वल गुम्रा कर सक्दा है इसलिए एह हो हवाले हन जो असी एहना लेक्चरा नू तियार करन लेई बरते हन अते तो हड़ा बहुत तन्वाद